हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोग का Pharma Express channel पर। आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक मेडिसिन जो कि कॉमनली हमारे इंडिया में हर एक घर में कभी ना कभी ये मेडिसिन जो है यूज़ हुई है। ये यूज़ होती है बेसिकली हम यूज़ करते हैं इसे कभी भी अगर हमारा फीवर की कंडीशन होती है या हमें बॉडी पेन बहुत होता है तो उस केस में हम paracetamol टैबलेट लेना कंसीडर करते हैं। तो इस paracetamol टैबलेट किस तरीके से काम करती है, क्या-क्या यूज़ हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, क्या इसके Contra-indications हैं, क्या-क्या Side effects हैं इसके, और कितनी डोज रेंजिंग जो है इसके लिए कंसीडर की गई है, ये सारी चीज़ें, और क्या-क्या ब्रांड्स हैं जिसकी paracetamol टैबलेट्स मार्केट में अवेलेबल हैं, उन सब के बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे। सो, पहली चीज़ है जो पहला लाइन यहाँ पे लिखा हुआ है, it is the non steroidal anti inflammatory drug. So non steroidal anti inflammatory drug का मतलब है कि ये स्टेरॉइडल नहीं है। नॉन स्टेरॉइडल का मतलब है कि ये सीधे कॉक्स एंजाइम को इनहिबिट करता है, जो कि एक साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम है, जो कि आगे आगे आने वाले पेजेस में जब हम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को पढ़ेंगे तो हम समझ पाएंगे। सो, ये क्या करता है कि हमारे साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम को इनहिबिट करता है, COX one and COX two दोनों को इनहिबिट करता है, और जिसके कारण कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिक्रीशन हो रहा है, जिसके कारण कि हमारा पेन और फीवर की सेंसेशन स्टार्ट होती है, वो हमारा नहीं हो पाता है, and and it leads to reduce the fever as well as the pain condition. Steroidal drug की जो कंडीशंस हैं, स्टेरॉइडल ड्रग की अगर हम बात करें, स्टेरॉइडल ड्रग में और नॉन स्टेरॉइडल में क्या डिफरेंस है। सो स्टेरॉइडल ड्रग जो है वो ये है कि वो इनहिबिट करता है हमारे फॉस्फोलाइपेज ए टू को, जिसके कारण कि आगे की जो फॉर्मेशन है वो नहीं हो पाती है। लेकिन स्टेरॉइडल ड्रग का बहुत सारा Side effects है, बहुत सारी कंडीशंस में वो दिक्कतें करता है, जैसे कि आ, हमारे इम्यून सिस्टम को वो डाउनग्रेड करता है, क्योंकि हमारे टी सेल्स के डिस्ट्रक्शंस को वो इनिशिएट करता है और ज़्यादा हद तक ये एक तरीके से एंटीबॉडीज़ को हमारे तोड़ता है। प्लस एक जो इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स ये देता है वो एक जस्ट एज अ मैनिफेस्टेशन है, मतलब कि एक बस दिमागी खेल है, आ, वो पूरी तरीके से इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने में ना समर्थ है। सो इसलिए हम आ, अब कंसिडर करते हैं एन के बारे में, और एन को आगे हम पढ़ते हैं किस तरीके से वो काम करता है बॉडी में। So paracetamol is the one of the most common used over the counter drug for the analgesic and antibiotic. सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं हम। ओ टी सी का मतलब होता है कि वैसे ड्रग जो हम विदाउट प्रिस्क्रिप्शन भी ड्रग स्टोर से जाके ले सकते हैं। सो, वो सारे ड्रग जो होते हैं वो ओ टी सी ड्रग्स कहा जाता है। सो, इस ये एक ओ टी सी ड्रग है और एनाल्जेसिक एंड एंटीबायोटिक इसके एक्शंस हैं। ये जो है यूज़ होता है हमारे बेसिकली हेडेक की कंडीशंस में। अगर हमारा एक साइड में ब्रेन के एक साइड में पेन हो रहा है, लाइक माइल्ड माइग्रेन टाइप का, उसमें यूज़ करते हैं। अगर म्यू मस्कुलो स्केलेटल पेन हो रहा है, हाथ पैर दुख रहा है तो उस केस में हम यूज़ कर सकते हैं। डाइसमेनोरिया मतलब कि जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स होती हैं तब उस समय पेन होता है फीमेल को, तो उस कंडीशन में भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। और ये जो है एक तरीके का रिकमेंडेड किया गया है first choice of and analgesic drug for the osteoarthritic condition as well. So अगर ऑस्टियोआर्थराइटिक कंडीशन में वुमेन को अगर पेन हो रहा है तो उस कंडीशन में लेग्स पेन हो रहे हैं, जॉइंट्स पेन हो रहे हैं, तो उस कंडीशन में हम paracetamol को कंसीडर करते हैं देने के लिए। Now it is one of the best drug to be used in the antipyretic for fever due to any due to any cause. अगर कोई भी फीवर जो है किसी भी कॉज से हो रहा है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके थर्मल शॉक के कारण ही फीवर हो रहा है, हो सकता है कि आपको डेंगू के कारण फीवर हो रहा है, मलेरिया के कारण फीवर हो रहा है। तो अगर कोई इन्फेक्शन के कारण भी, जिसको हम कहते हैं एक तरीके का sepsis fever, sepsis infection, so sepsis infection के कारण भी अगर कोई इन्फेक्शन हो रहा है या उसके कारण जो फीवर हो रहा है उस कंडीशन में भी हम इसे यूज़ करते हैं। और स्पेशली चिल्ड्रंस में हम यूज़ करते हैं क्योंकि इसके कारण कोई री सिंड्रोम नहीं होती है इसके अंदर। सो, अब हम बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, किस तरीके से ये काम करता है। सो, हमारे बॉडी जो है फॉस्फोलिपिड बनाता है। फॉस्फोलिपिड जो है वो फॉस्फोलाइपेज ए टू के कारण यहाँ पे आप देख रहे होगे एराकिडोनिक एसिड बनाता है। और एराकिडोनिक एसिड फॉस्फोलिपिड को एराकिडोनिक एसिड में अगर कन्वर्ट नहीं होने देना है तो हम स्टेरॉइड दे सकते हैं। लेकिन अगर एराकिडोनिक एसिड को हमको पी जी एच टू में नहीं कन्वर्ट होने देना है तब हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ जैसे कि एन एस I D दे सकते हैं, कॉक्सिब ड्रग दे सकते हैं जो कि रेफिकॉक्सिब, एल्यूकॉक्सिब, एटोरिकॉक्सिब, ये सब सारी ड्रग्स हैं जो कि एक selective COX two inhibitor drug हैं। फिर पैरासीटामोल्स दे सकते हैं। सो paracetamol क्या करता है, ये जो बीच वाला जो प्रोस्टाग्लैंडिन है, जो प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेज वाली जो एक्टिविटी कर रहा है जिसमें P G D two, P G F two and P G E two बना रहा है। सो पैरास paracetamol क्या करता है, इस पी जी ई टू की सिंथेसिस को रोकता है, इसको इनहिबिट करता है, प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को इनहिबिट करता है, और जिसके कारण कि हमारी जो मतलब फंक्शनिंग है, जो पायरेटिक एक्शंस है और जो एनाल्जेसिक एक्शन है वो ईजिली हमारा paracetamol दे पाता है। Now mechanism of action of paracetamol जो सिंपल तरीके से अगर हम बात करें तो ये भी हो सकता है कि एक जैसे कि paracetamol हम दिए, ये क्या करता है, ब्लड ब्रेन बैरियर में पेनिट्रेट किया। ये हमारे रिसेंट स्टडी में पाया गया है टू थाउजेंड टू की स्टडी में कि ये हमारा कॉक्स थ्री को इनहिबिट करता है इन अ ब्रेन, और जिसके कारण क्या होता है, block the formation and release of prostaglandin. जो पी जी ई टू की पी जी ई की रिलीज़ है in the C N S system, block the formation and release of P G in the central nervous system. P G जो रिलीज़ हो रहा है सेंट्रल नर्वस सिस्टम के थ्रू वो रिलीज़ नहीं होता है, जिसके कारण inhibit the action of endogenous pyrogen. क्यों? क्योंकि पी जी ई टू और पायरोजन ये दोनों मिल के ही हमारी जो एंटी जो थर्मल टेम्परेचर को बढ़ाते हैं हाइपर हाइपोथैलेमस के थ्रू, जो टेम्परेचर को हमारे बॉडी के टेम्परेचर को बढ़ाते हैं या पेन को बढ़ाते हैं, वो ये दोनों मिल के ही करते हैं, P G E two with pyrogen on heat regulating centre in the brain. और इसके कारण हमारा जो है inhibiting the action of endogenous pyrogen on the heat regulating centre in the brain, और इसके कारण हमारा एक एंटीपायरेटिक इफेक्ट बॉडी में शो होता है। नाउ अगर हम बात करें Side effects की, तो डिफरेंट डिफरेंट Side effects हैं इस paracetamol के। जैसे कि पहला Side effect है कि ये नोजिया और रैश करवाता है, रैशेस करवाता है। ड्यू टू रैशेस जो है वो due to the allergic reactions होते हैं। एक्यूट paracetamol पॉइजनिंग भी हो सकती है, जैसे कि it occur specially जो है ये ज़्यादातर एक्यूट paracetamol पॉइजनिंग की अगर हम बात करें तो वो चिल्ड्रन में होती हैं, जिसमें एक एक एंजाइम होता है जिसको कि हम कहते हैं glucuronide conjugation ability. Glucuronide conjugation ability जिस भी चिल्ड्रन में अगर कम रहेगी तो उसमें क्या है मेटाबॉलिज्म में दिक्कत होती है paracetamol की, जिसके कारण कि उस paracetamol की टॉक्सिसिटी ज़्यादा बनने लगती है। यही ग्लूकोनाइड कंजुगेशन एबिलिटी के कारण टॉक्सिसिटी एक और ड्रग है जो कि एंटीबायोटिक में हम यूज़ करते हैं, वो है क्लोरोफेनिकॉल। उसके कारण भी ये ग्लूकोनाइड कंजुगेशन एबिलिटी की कमी के कारण टॉक्सिसिटी होती है, जो इसको कि हम कहते हैं क्लोरोफेनिकॉल टॉक्सिसिटी। सो अब अगर लास्ट डोज है, जैसे कि अगर हम ज़्यादा 150 फिफ्टी एम जी पर के जी से ज़्यादा दे रहे हैं और या 10 ग्राम, मतलब कि आ, समझ रहे हो आप कि आ, दस मतलब एक तरीके से आपका दस दस हज़ार एम जी दे रहे हैं, तो उस कंडीशन में एडल्ट को हो सकता है कि सीरियस टॉक्सिसिटी हो। वोमिटिंग जो है वो नॉर्मल Side effect है। एब्डोमिनल पेन होता है, पेट में दर्द होगा, लीवर टेंडरनेस, लीवर टेंडरनेस एक तरीके से समझ जाइए कि लीवर पेन होगा। लीवर पेन तभी होता है जब कोई एक कोई एक पर्टिकुलर ड्रग या कोई एक इन्फेक्शन जो कि आपके लीवर को अफेक्ट कर रहा है, लीवर के सेल्स को मार रहा है, जिसके कारण कि ये चीज़ें होती हैं और ये चीज़ paracetamol करता है with no impairment of consciousness. Consciousness को इम्पेयर नहीं करता है, मतलब कि आप जो सोचने की क्षमता है, आप जो चल रहे हैं या जो बोल रहे हैं, कॉन्शियस रहते हैं, आप एक्टिव रहते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको अनकॉन्शियस कर देगा, इनएक्टिव कर देगा। सो आफ्टर बारह से अठारह घंटे बाद क्या है, एक सेंट्री सेंट्री लोब्यूलर हेपेटिक नेक्रोसिस होती है। हेपेटिक नेक्रोसिस मतलब सेल डेथ होना, सेल डेथ होना स्टार्ट होती है, which may lead to accompanied by renal tubular necrosis. Renal tubular necrosis मतलब कि किडनी को भी डैमेज कर सकता है, पहले लीवर को डैमेज करेगा फिर किडनी को डैमेज करेगा। किडनी को डैमेज होने के बाद ये एक हाइपोग्लाइसीमिक स्टेट में बॉडी को ले आता है और हाइपोग्लाइसीमिया स्टेज में जैसे ही बॉडी आती है, मतलब कि ग्लूकोज की बॉडी में जब कमी होना स्टार्ट होती है, क्योंकि लीवर फंक्शन प्रॉपरली नहीं कर रहा है, सो ग्लूकोज की जो सिंथेसिस है वो भी प्रॉपर नहीं हो पाएगी, उसके कारण हमारे बॉडी में कोमा की कंडीशन आ सकती है। अगर paracetamol पॉइजनिंग अकर हो रही है तो if the patient brought early vomiting, अगर मान लीजिए कि अगर किसी पेशेंट को पॉइजनिंग हो गई है और उस पेशेंट को अगर हम अर्ली में ले आएँ और उसकी हम वोमिटिंग करवा दें, मतलब वोमिटिंग करवाएं, वोमिटिंग इंड्यूस करवाएं बाय दी एमेटिक्स ड्रग्स, और या तो हम गैस्ट्रिक लेवेज दें, गैस्ट्रिक लेवेज डन करें जिससे कि हम उस पर्टिकुलर टॉक्सिसिटी को हम बाहर निकाल पाएँ, या हम एक्टिवेटेड चारकोल जो है ओरली दे सकते हैं सो that कि जो भी एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ ड्रग जो है लीव प्लाज्मा में प्रेजेंट है, ब्लड में जो प्रेजेंट है, वो एब्जॉर्ब ना हो पाए, वो अपना एक्शन ना दे पाए, जिसके कारण टॉक्सिसिटी और सीवियर हो जाए। वो चारकोल जो है वो क्या करता है, वो paracetamol के साथ कॉम्प्लेक्स बनाता है और उसकी एक्टिविटी जो होने वाली है उस एक्टिविटी को नहीं होने देता है। Now paracetamol की अगर कॉन्ट्राडिक्शन Contra-indication की बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट Contra-indication है। जैसे कि पहला Contra-indication है कि हम हाइपर सेंसिटिव और आइडियोसिंक्रेटिक रिएक्शन, आइडियोसिंक्रेटिक मतलब जो जेनेटिकली इमोर जेनेटिकली सेंसिटिव हैं रिगार्डिंग द paracetamol drug, उन पेशेंट्स को हम ये ड्रग नहीं देते हैं। Paracetamol हम यूज़ नहीं करते हैं during the pregnancy as well. बहुत ही कम यूज़ करने के लिए बोला जाता है कि दवाई बहुत ही कम खाना चाहिए at the time of pregnancy, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट Side effect हैं इस paracetamol को। जैसे कि पहला है कि development of asthma, asthma cause करवा सकता है, lower I Q autism, lower I Q करवा I Q करवा सकता है, lower I Q level autism करवा सकता है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर करवा सकता है, अटेंशन डिफिशिएंट बना सकता है, हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर करवा सकता है, as well as poor attention, मतलब कोई भी चीज़ में एक प्रॉपर अटेंशन वो बच्चा नहीं दे पाएगा। ये सब सारी Side effects हैं। एंटीकोगुलेंट ड्रग को डोजेज में रिक्वायर रिडक्शन if paracetamol अगर हम दे रहे हैं, कोई पेशेंट है जिसको कि एंटीकोगुलेंट भी चल रहा है, हार्ट की भी प्रॉब्लम है, कुछ ना कुछ उसकी क्लॉटिंग की प्रॉब्लम है, प्लस अगर हम उसे paracetamol भी दे रहे हैं तो उस केस में एंटीकोगुलेंट की डोज को हमें कम करना पड़ेगा, क्योंकि एंटीकोगुलेंट क्या करता है कि हमारी जो प्रोथ्रोम्बिन टाइम है, प्रोथ्रोम्बिन का मतलब हो गया कि कितना टाइम ब्लड ले रहा है क्लॉटिंग करने के लिए, उस टाइम को बढ़ाता है। सो, इसके कारण हो सकता है कि paracetamol के कारण कुछ गैस्ट्रिक इरिटेशन हो, गैस्ट्रिक ब्लीडिंग हो, ये सारे एक नॉर्मल Side effect जो एन के हैं वो हो सकते हैं। सो इसलिए हम एंटीकोगुलेंट ड्रग की डोजिंग को कम करना पड़ जाता है। Paracetamol एब्जॉर्प्शन जो है इंक्रीज़ हो जाती है by the substance that increase the gastric emptying. जो गैस्ट्रिक एम्प्टिंग को जल्दी बढ़ाता है उससे paracetamol की एब्जॉर्प्शन और ज़्यादा बढ़ जाती है। सो, जैसे कि मेटाक्लोप्रामाइड की ड्रग है वो हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि वो एक प्रोकाइनेटिक ड्रग है, एंटी एमेटिक ड्रग है जो कि हम यूज़ करते हैं वोमिटिंग के केसेस में। Paracetamol एब्जॉर्प्शन जो है is decreased by the substance that decrease the gastric emptying. कुछ कुछ ड्रग्स हैं जो गैस्ट्रिक एम्प्टिंग को जल्दी नहीं करते हैं, जैसे कि प्रोपेनिथिलिन है, एंटी डिप्रेसेंट है, एंटीकोलिनर्जिक है या नारकोटिक है। सो, ये सारे ड्रग्स जो हैं वो ईजिली एब्जॉर्प्शन नहीं होने देते हैं paracetamol का। Paracetamol ड्रग की अगर हम बात करें, डोजिंग की बात करें तो एडल्ट डोज में ये है कि जनरल डोजिंग जो है एडल्ट डोज की फीवर और पेन की कंडीशन में वो 325 टू 650 एम जी Four to six hour orally है छः सौ पचास एम जी छः छः घंटे पे ले सकते हैं चार बार एक दिन में मतलब कि चार टैबलेट एक दिन में ले सकते हो आप साढ़े छः सौ एम जी का अगर आप एडल्ट हो। एडल्ट की क्राइटेरिया यही है कि ट्वेल्व ग्रेटर देन और इक्वल टू ट्वेल्व होना चाहिए। सेकंड है ओरल और रेक्टल रूट से अगर हम पेडियाट्रिक डोज की बात करें तो लेस देन और इक्वल टू वन मंथ है तो ten to fifteen M G per K G six to eight hour के कंसिड्रेशन में हमें देना है गैप में। Greater than one month to twelve hour है ईयर है तो ten to fifteen M G per K G every four to six hour हम दे सकते हैं। अगर ग्रेटर देन और equal to six twelve year है तो तीन सौ पच्चीस टू छः सौ पचास M G every four to six hour हम दे सकते हैं ईजिली। नाउ अगर हम बात करें कि कौन कौन सी ड्रग हैं जो कि अभी मार्केट में चल रही हैं और जो कि हमारे यूज़ हो रही हैं, जैसे कि एक आती है आई पी सी ए की पैसीमॉल सिक्स फिफ्टी एम जी, ये हमारी बहुत यूज़ हो रही है। एक आती है सिपमॉल करके, जिस सिप्ला सिप्ला कंपनी की है, सिपमॉल fifty six fifty M G, वो भी यूज़ होती है। क्रोसिन आप सभी लोग जानते होंगे, ग्लैक्सो स्मिथ क्लाइन की है, बहुत ही अच्छी ड्रग है सिक्स फिफ्टी एम जी, जो कि आँख मूंद के लोग इस टैबलेट को लेते हैं easily. There is one drug which is a Fepanil, Fepanil एक ड्रग है जो कि वेरिटास कंपनी की है। Uh, एक और ड्रग है जो कि है मेलिडेंस, मेलिडेंस सिक्स फिफ्टी एम जी जो कि एबॉट फार्मा प्रोड्यूस करती है, प्रोडक्शन करती है इसका। uh, एक और एरिस्टो फार्मा है जो कि ultra ultra mall six fifty M G बनाती है वो टैबलेट, paracetamol टैबलेट। सो ये सब सारी कंपनीज़ हैं जो कुछ कंपनीज़ का मैंने देखा है, तो वो सारी कंपनीज़ को मैं आपने आपके सामने लेके आया हूँ। एक रिकमेंडेशन है, ये नोट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि exercise abundant cause due to the exercising, मतलब कि प्रैक्टिस करते करते ड्रग ड्रग की प्रैक्टिस करते करते और एक डिफरेंट डिफरेंट केस स्टडीज़ को अमेरिका ने स्टडी किया, उसके अकॉर्डिंग जो है paracetamol जो एक तरीके का ओ टी सी ड्रग है, over the counter counter medicine है, वो यू एस एफ डी ए ने 2009 में इसकी रिकमेंडेशन एक अलग कंसिडरेशन पे की कि to reduce the amount of this drug in any single doses form. अगर कोई भी paracetamol ड्रग अगर हम सिंगल डोजेस फॉर्म में दे रहे हैं तो हमें सिक्स फिफ्टी एम जी से ज़्यादा नहीं देना है। पहले ये वन थाउजेंड एम जी था, सो, उसे हमने कम किया है सिक्स फिफ्टी एम जी किया है, क्योंकि बहुत सारी लीवर टॉक्सिसिटीज़ बहुत तगड़ी हो रही थी इस पर्टिकुलर ड्रग के कारण, paracetamol के कारण, और रेनल ट्यूबरक्लोसिस और plus hypoglycaemia and as well as coma, ये आपने देखा ही है। फिर टोटल जो डेली डोज है हमारी इस ड्रग की, वो हमारी टोटल डेली डोज एडल्ट के लिए जो है वो two thousand six hundred M G है टोटल, जो कि पहले फोर थाउजेंड एम जी थी, उसे हम F D U S F D A ने कम किया है। और इसी के अंतर्गत सारी कंपनीज जो हैं वो अपना मतलब प्रोसेसिंग जो है उस तरीके से ही मैनेज करती हैं। So this is the whole presentation about the paracetamol and so I hope कि आपको ये अच्छा लगा हो। Thank you.